दोस्तों, अगर आपके पास Redmi 9A या Redmi 9i या Redmi 9i Sport कोई भी डिवाइस है, अगर आपके पास कोई भी MI का भी डिवाइस है तो उसको आप कैसे फास्ट कर सकते हैं। तो अभी मेरे पास Redmi 9i device है, Redmi 9i Sport device है, तो इसको मैं फास्ट करके आपको बताऊंगा। ये बहुत स्लो चल रहा है, तो दोस्तों फास्ट हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। आप इस ट्रिक को ज़रूर ट्राई कीजिए, आपका इंस्टेंटली फास्ट हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको जाना है अपनी फ़ोन की सेटिंग्स के अंदर। तो सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, आपको जाना है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से शॉर्टकट आप सेटिंग्स में जाइए, अबाउट फ़ोन के अंदर जाइए, आपको सबसे ऊपर दिखाई दे रहा है। इसके अंदर आपको जो है ऑल स्पेक्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पर ऑल स्पेक्स पे आप क्लिक कीजिए। अब इस पर आपको M I U I version दिखाई दे रहा है। यहाँ पर मैंने थीम डाल रखी है इसलिए कलर ओ एस वर्जन दिखा रहा है। तो इस पर आपको टैप कर देना है M I U I version पर आठ से दस बार जल्दी जल्दी, और फिर आपका डेवलपर ऑप्शंस ऑन हो जाएगा, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, आपको जाना है बैक, फिर आपको करना है बैक, ठीक है। ब्राइटनेस में थोड़ी एडजस्ट कर लेता हूँ। तो आपको जाना है बैक और फिर आपको स्क्रॉल करना है, ठीक है। तो और मैं नीचे चले जाता हूँ, यहाँ पर आपको एडिशनल सेटिंग्स का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसमें आपको क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको डेवलपर ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा, पहले नहीं था अब मिल जाएगा आपको। इस पर क्लिक करना है और ज़्यादा कोई इसके साथ छेड़छाड़ नहीं करनी है, ठीक है। ध्यान रखिए इस बात का। आपको क्या करना है, आपको एक ड्राइंग का ऑप्शन दिखाई देगा, उसमें आपको जाना है। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं ग्रीन कलर में डिबगिंग लिखा हुआ है। फिर मैं जाता हूँ यहाँ पर और स्क्रॉल करता हूँ और देखिए नेटवर्किंग लिखा हुआ है। यहाँ पर ड्राइंग का ऑप्शन आ जाएगा तो हमारा काम अब हो जाएगा। तो देखिए ड्राइंग का ऑप्शन आ चुका है। इसके अंदर आपको क्या करना है, ओनली यहाँ पर आपको एनिमेशंस दिखाई दे रहे हैं। पहले एनिमेशंस को पॉइंट फाइव एक्स कर लेना है, दूसरे वाले एनिमेशंस को भी आपको पॉइंट फाइव एक्स कर लेना है और तीसरे एनिमेशन को भी पॉइंट फाइव एक्स कर लेना है, ठीक है। और तीनों एनिमेशन करने के बाद में पॉइंट फाइव एक्स फिर आपको करना है अपने फ़ोन को रीबूट, ठीक है। तो रीबूट हो जाने देते हैं अब अपने फ़ोन को। तो दोस्तों यहाँ पर आप ही के सामने फ़ोन रीबूट हो चुका है। यहाँ पर मैंने वीडियो को फास्ट कर दिया था। अब देख सकते हैं फ़ोन रीबूट होने के बाद में अब दोस्तों आपका फ़ोन फास्ट हो चुका है। आपको वीडियो में नहीं लग रहा होगा, पर दोस्तों आप इसको ज़रूर ट्राई करेंगे आप सेटिंग्स को, तो आपका फ़ोन हंड्रेड परसेंट फास्ट हो जाएगा। आप मेरा विश्वास मानिए, आपको सिर्फ एनिमेशंस को पॉइंट फाइव एक्स करना है और फिर आप देखेंगे कि आपका फ़ोन इंस्टेंटली काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। मैं आपको बोलूँगा सौ में से आपका सत्तर परसेंट फ़ोन फास्ट हो जाएगा। ज़रूर इस मेथड को ट्राई कीजिए और आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बता दीजिए और यूट्यूब चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़।